अपना फार्मा जोन के एक नए और इंफर्मेटिव वीडियो में आप सब का स्वागत है आज हम मिकासीन इंजेक्शन के बारे में जानेंगे चानेंगे यह किस क्लास का ड्रग है यह कब दिया जाता है कितनी डोज में दिया जाता है मार्किट में या कॉंसिस्टेंट में एक एंटिबायोटिक इंजेक्शन है इसके अंदर अमीकासीन नाम की एंटिबायोटिक दवाई प्रेजन्ट होती है जो की एक अमाइनो ग्लाइकोसाइड क्लास का ड्रग है यह दो एमल का इंजेक्शन आता है जिसकी MRP 113.75 पैसा है यह ब्रॉट स्पेक्टर में ही बिविन ब्रैंडों में उपलब्ध है जैसे मीका स्टार मैंकाइन का अमी स्टार एलकम का आपके अपने छेतर में अलग अलग ब्रैंड उपलब्ध हो सकते हैं लेकिन सभी में जो दवाई है वो अमीकासीन ही होगी दोस्तों यह 100 mg, 250 mg, 500 mg की स्ट्रेंथ में आता है यह 2 ml का इंजेक्शन होता है हर ml में 1 ml में 250 mg अमीकासीन दवाई मिली हुए होती है अब डोस की बात करते हैं बच्चों में और अडोल सेंट्स में यह 15 mg पर केजी पर डे की डिवाइड़ी डोस में दिया जाता है हर 8 से 12 घंटे के अंतराल में हम इसे दे सकते हैं यानि बच्च यानि IM और IV इंट्रावेनस दोनों परकार से दिया जा सकते हैं बात करें अगर अडल्ट की तो अडल्ट में भी यह 15 mg पर केजी पर डे की डोस में इन टू डिवाइड़ी डोस में दे सकते हैं डोस केल्कुलेशन की बात करें तो अगर हम एक किसी का वज़न 60 kg है तो 15 mg इंटू 60 kg इस एकल टू 900 mg 900 mg हमने दो डिवाइड़ी डोस में पेशन को देना है हमारे 2 ml के इंजेक्शन में 1 ml में 250 mg है तो 900 से अगर हम 250 डिवाइड टरते हैं 3.6 ml की डोस बनती है तो हम अपने पेशन को 3.6 ml की रिकवाइड डोस देंगे इंट्राइब्डमनल इंफेक्शन जैसे टाइफाइड फिवर में निमोनिया जैसे इंफेक्शन में बैक्टरी सीमिया में, सैप्टी सीमिया, यूरनी ट्रैक्ट का इंफेक्शन जिसे मुत्राशे का इंफेक्शन हो गया, पशाब में जलन्ट हो रही हो, पशाब में पस आ रहा हो, पोन इंफेक्शन में, जॉइन के इंफेक्शन में, सी एनेस इंफेक्शन यानि कि हमारे दिम हैं सिंतर नेर्वन सिस्ट्रम के इनफेक्शण हो जिसे हम एनजाइटी्स कहते हैँ Ooh इंफेक्शन हो स्कन्क का इंफेक्शन हो भारण हो खुजली वूंड हो रहा हो वूंड है अज एकसी अइन फेक्शन एसदिया जासान अब देखने को मिलते हैं जैसे headache, सरदर्द का होना, उल्टी का होना, diarrhea, धुंदला दिखाई देना, blood vision जैसे समाने side effects देखने को मिलते हैं जो कि आम तोर पर reversible हैं overdose होने पर यह गंभीर रूट ले लेते हैं, जैसे autotoxicity यानि की बहरापन हो जाना, nephrotoxicity यानि की टिग्नियों का damage हो जाना, neurotoxicity या neurons का damage हो जाना जैसे गंभीर side effects देखने को मिलते हैं अब बात करें contra indications की हमें यह किन के साथ नहीं देना जाहिए तो यह कुछ drugs हैं, जैसे frosemite जो की lube diuretic है, उसके साथ नहीं देना चाहिए अगर हम देंगे तो kidney damage हो सकती है ceftrioxone जो की एक cephalosporin antibiotic है, इसके साथ भी नहीं देना चाहिए, यह भी kidney को damage कर सकता है aspirin जो की एक NSAID type का pain killer है, इसके साथ भी नहीं देना चाहिए, अगर देना हो तो वजन का ध्यान रखना चाहिए और kidney की निगरानी करते रहना चाहिए, यह कुछ गंबीर बिमारियां होती है, जैसे myasthenia gravis, जो की एक muscular disorder है, उसमें भी नहीं देना चाहिए, अगर किसी patient की kidney की खराब है, तो भी नहीं देना चाहिए pregnant lady को भी नहीं देना चाहिए, इस से बच्चों में deepness आने की संभाव नहीं हो सकते है, यहाँ था अमीका सिन के बारे में, अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो, तो प्रीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर अब तक चैनल ना सब्सक्राइब किया हो, तो प्रीज सब्सक्राइब जरूर करना